कबीर सिंग के आलावा प्रियंका का हीरो रह चुका है दिल्ली के पूर्व डिप्टी मेयर का बेटा अनसुनेत थे मौडल और अभिनेता अर्जन बाजवा हाल ही में फिल्म कबीर सिंग में नजराय थे 3 सितंबर को अर्जन 49 साल के हो गए हैं दिल्ली में जनवे अर्जन के पिता सविंदर जीत सिंग बाजवा दिल्ली डिप्टी मेयर रह चुके हैं वो भारतिय जनता पार्डी के नेता रहे हैं अर्जन का उजहान शुरुआत से मौडलिंग की ओर था अर्जन ने अपनी पढ़ाई दिल्ली से की उन्होंने एगरिकल दिजाइनर्स के लिए रैंप पॉक किया मौडलिंग के साथ अर्जन ने लक्स, वीट, फियेट और गोद्रे जेसी समेत कई ब्रांड्स के लिए विग्यापन किये अर्जन ने विग्यापनों में बॉलिवुड की बड़ी अभिनेत्रियों एश्वरिया राय, कट्रीना कैफ और प्रीती जिंता के साथ काम किया मौडलिंग और विग्यापन करने के दोरान अर्जन के लिए फिल्मों के लिए रास्ते खुल गए और उन्होंने बड़े परदे की और उरुख किया अर्जन ने अपने करियर की शुरुआत टेलगू फिल्म से की बॉलिवुड में उनकी पहली फिल्म साल 2007 में रिलीज हुई फिल्म गुरुवार थी अर्जन को साल 2008 में आई फैशन फिल्म से काफी लोक प्रियता मिली फिल्म में उन्होंने मुख्य भूमिकाने भाई थी और प्रियंका चोपड़ा के अपोजिट थे अर्जन की दूसरी मुख्य फिल्मों की बात करें तो कुरूक, सन अफ सर्दार, बॉबी जासूस और रुस्तम है अर्जन बॉलिवुड में ज्यादा नाम कमा नहीं पाए और ज्यादतर सपोर्टिंग किरदार में नजर आते हैं 18 साल के करियर में अर्जन ने कुल 24 फिल्मे की है